स्वागत है आपका Self Study के इस चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो China की जो एक वन Belt Initiative जो है उससे बाहर निकल गया है। अब उससे बाहर क्यों निकला है, इस देश के लिए मतलब क्या रीज़न थे कि भाई इसने बाहर निकलने का फैसला किया है, तो इस सब चीज़ों की बात बारे में बात करेंगे और इंडिया के लिए किस बात के लिए फेवर में है उसके बारे में हम इस बात में चर्चा करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया ने जो है वो कैंसिल कर दी है, डील को कैंसिल कर दिया जो इनके बीच में हुआ था। वैसे ऑस्ट्रेलिया के बीच में नहीं हुआ था, ऑस्ट्रेलिया का एक स्टेट है Victoria, उसके बीच में हुआ था। अब उसके बारे में हम बात करेंगे कि कैसे कर सकता है कोई एक राज्य, ऑस्ट्रेलिया का जो एक राज्य है वो अपने ही देश के खिलाफ जाके कैसे किसी दूसरे देश के साथ विदेशी संबंध स्थापित कर सकते हैं, इस सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बात कर लेते हैं कि इन्होंने एक डील जो थी Victoria और उसके बीच में China के बीच में जो एक डील हुई थी वन Belt Initiative को लेकर, वो चीज़ उन्होंने कैंसिल कर दी। उन्होंने एक एग्रीमेंट जो था वो फोर एग्रीमेंट जो थे उन्होंने इसके जो है वो कैंसिल कर दिए। मैं अभी एक बात बताता हूँ कि एक मालाबार एक्सरसाइज हुई थी। मालाबार एक्सरसाइज जो हुई थी किस किस के बीच में हुई थी? ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई थी, जापान के बीच में हुई थी और यूएसए के बीच में हुई थी और इंडिया के बीच में हुई थी। जो मालाबार एक्सरसाइज हुई थी तो यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया आया था उसने अपनी पावर को दिखाया था और अपनी पावर को दिखाने के बाद इसको कहा कि भाई हमें भी अपने जो ग्रुप में है उसमें शामिल कर लो, अपने ग्रुप में शामिल कर लो। और जब ये ग्रुप में शामिल किया गया, जब ये ग्रुप में शामिल किया गया तो उसके कुछ शर्तें रखी गई, ऑस्ट्रेलिया के लिए कुछ शर्तें रखी गई कि अगर आपको हमारे ग्रुप में शामिल होना है तो एक शर्त आपको माननी होगी। वो शर्त क्या थी? ये जो थी क्वाड बनाने का जो हमने आपको पढ़ा होगा कि क्वाड की मीटिंग हुई थी, तो ये जो शर्त ये थी अगर हम आपको शामिल करेंगे तो आपको करना क्या होगा कि जो China की जो आप one belt one Belt Road Initiative में जो आप लगे हुए हैं उससे बाहर आ जाओ, China से आपको बस ये सब चीज़ें वो करनी पड़ेंगी। तो ये जो थी क्वाड बनी थी, ऑस्ट्रेलिया ने कहा ठीक है भाई मैं बाहर आ जाता हूँ, इस चीज़ में कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअल में क्या था, ये जो ऑस्ट्रेलिया था ये शामिल नहीं था, ये शामिल नहीं था, शामिल कोई और ही था, शामिल था। एक बार मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ। देखो शाम ये जो ओशेनिया है, ऑस्ट्रेलिया हो गया, और ओशेनिया जो ये न्यूजीलैंड आप देख पा रहे हैं, ये न्यूजीलैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इसको ओशेनिया कहते हैं। ये जो ओशेनिया, ये न्यूजीलैंड भी BRI Initiative में यानी इस इनिशिएटिव में शामिल है। जो ये ऑस्ट्रेलिया जो था इसका एक राज्य है, ऑस्ट्रेलिया का एक राज्य है, ऑस्ट्रेलिया के एक राज्य है जिसका नाम है Victoria. Victoria, एक बार मैं आपको इसकी लोकेशन बता देता हूँ, जैसे ये रहा। आपने अगर आप इसका मैप याद करें तो बहुत इजी मैप है इसका, एक बार मैं ये कर लेता हूँ, हाँ बहुत इजी मैप है। इसने लोकेशन के आधार पर अपने राज्यों को बांट रखा है। जैसे जैसे हम लोकेशन कैसे पढ़ते हैं, नॉर्थ साउथ वेस्ट और ईस्ट, जो बस लोकेशन के आधार पर इसने अपने राज्यों को बांट रखा है। ऊपर वाले को नॉर्दर्न टेरिटरी, नीचे वाले को सदर्न ऑस्ट्रेलिया, वेस्ट वाले को वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, और जो बाकी जो बच गए इसके साथ हैं इसमें टोटल, तो जो बाकी बच गई जो क्वींस आइलैंड, क्वींसलैंड जिन्होंने कहा गया, क्वींसलैंड इसलिए कहा गया क्योंकि जो ये ऑस्ट्रेलिया के जो लोग थे वो कहाँ से आए थे, वो यूके से ही तो आए थे, यूके से आए थे, यूके, यूके से इनको भेजा गया था एज एक प्रिजनर या फिर कहें कि सजा के तौर पर इनको यहाँ भेजा गया था, इनको एक आइलैंड पर ला के पटक दिया था क्योंकि तुम लोग बुरे हो, तुम लोग हमारे कानून को नहीं मानते हो। तो ये सब चीज़ें हुई, इस करके इन्होंने क्या किया, यूके वालों ने इनको यहाँ पे लाके रख दिया इस ऑस्ट्रेलिया आइलैंड के ऊपर। तो इन्होंने क्वींसलैंड के तौर पर अपने मतलब अपनी रानी की याद में अपना एक क्वींसलैंड इन्होंने एक राज्य बना लिया। फिर एक आपको याद हो तो एक यूके में एक वेल्स नाम से भी एक जो है वो राज्य है, तो वेल्स नाम से जो है एक यहाँ पर इन्होंने अपनी न्यू साउथ वेल नाम से बना लिया। फिर एक Victoria नाम से इन्होंने बना लिया जो अपनी रानी के ऊपर रख लिया। आज भी जो है कॉमनवेल्थ में ही आ, माना जाता है, मतलब कि यहाँ पर राष्ट्रपति नहीं होता है, इनकी जो प्रमुख है वो Victoria ही अपनी जो रानी है उन्हीं को मानते हैं। तो ये याद रख सकते हैं। अब जो जो Victoria ये देख रहे हो ये ये इसने जो है वो China के साथ जाकर, China के साथ जाकर हाथ मिला लिया, B R I belt road initiative. पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ बी आर आई है क्या। B R I belt road initiative है, one belt road initiative. One belt road initiative जो है वो 2013 के अंदर शुरू किया गया था। जो China जो थी, China जो है इसने कहा कि भैया जो हमारे जो परदादा जो व्यापार किया करते थे, सिल्क रूट जो यूज़ किया करते थे, सिल्क रूट जो यूज़ किया करते थे, तो एक काम करते हैं हम आज आज फिर से उसको वापस जीवित करते हैं और one one road belt initiative जो है वो इसको शुरू करते हैं। अब 2013 में शुरू किया गया। 2013 में शुरू करने के बाद इन्होंने एक A I I B Asian in ये रहा एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank जो है इन्होंने फिर ये 2014 में शुरुआत किया। 2015 में इन्होंने लोन स्टार्ट कर दिया, कहते लो भी लोन ले लो हमारे से, हम अब एक आपके इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कर रहे हैं ये सब चीज़ें। तो ये बी आर आई था। इसके लिए इसने बहुत सारे देश जो है वो इसमें जुड़े हैं, पाकिस्तान भी इससे जुड़ा है। भारत इसलिए इसने जुड़ा क्योंकि इसने भारत के जो ऑक्यूपाई, जिसने पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में से इसने अपना एक वो ये जो स्कीम है वो उसको गुजार दिया। इस करके जो है वो भारत इससे नाराज है, कहते हैं कि हम आपकी स्कीम में शामिल नहीं होंगे। इस करके चीन, ये जो आप देख पा रहे हो वन बेल्ट रोड, इसको मैं आपको समझा देता हूँ, Belt and Road Initiative, ये जो है इंग्लिश के साथ बड़े अच्छे से खेलते हैं ये China वाले। बेल्ट का मतलब यहाँ पर रोड है, मतलब सड़क, सड़क है, और रोड का मतलब यहाँ पर पानी, मैरीटाइम। यहाँ पर आप जो देख पा रहे हो इससे ये मैरीटाइम जो है, मैरीटाइम जो है इससे वो जोड़ेगा, मतलब उल्टा खेल रही है, दुनिया को टोपी पहनाने की कोशिश कर रहा है चीन। तो ये हो गया वन Belt Road Initiative. अब क्या किया, ये एंड्रयू जो है, जो एंड्रयू नाम है Victoria के, जो इनको यहाँ पर प्रीमियर कहा जाता है। जैसे हमारे यहाँ किसी भी राज्य को, किसी भी राज्य के प्रमुख को क्या कहते हैं, सीएम कहते हैं। यहाँ पर किसी भी राज्य को प्रीमियर कहा जाता है। यहाँ के प्रीमियर जो है वो गए China, China पे जाने के बाद इन्होंने साइन कर दिया, कहते चलो ठीक है भाई हम आपके साथ ये डील डील जो है वो कर लेते हैं। अब ऐसा कर क्यों रहा है? क्योंकि इनके पास जो है ऑस्ट्रेलिया वालों के पास ऐसा कोई रूल नहीं है, ऐसा कोई नियम नहीं है जिसके थ्रू ये किसी भी अपने राज्य को मना कर सकें कि आप किसी भी दूसरे देश के साथ संबंध स्थापित करें या फिर वहाँ से कोई डील करें। जैसे हम, अगर हम बात करें भारत के साथ, भारत के जो मसाला बॉन्ड जो है, मसाला बॉन्ड नाम से जो केरला ने स्टार्ट किया कि बाहर के किसी देश के साथ वो इस मसाला बॉन्ड के थ्रू पैसे जो है वो अपने राज्य में लाने की कोशिश कर रहे थे। भारत सरकार ने इसके ऊपर कहा कि ये चीज़ आप नहीं कर सकते, आपके पास ये अधिकार नहीं है, ये हमारे देश की स्थिति है। लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई रूल नहीं है। तो ऐसा रूल ना होने के कारण ये जो है प्रीमियर जो है, Victoria के जो प्रीमियर हैं, गए China के दौरे पर और इन्होंने वहाँ पर जाके इस चीज़ को ज्वाइन कर लिया। और इसको लेके जो स्कॉट मॉरिस, मॉरिसन जो है वो प्राइम मिनिस्टर हैं ऑस्ट्रेलिया के, इनके ऊपर बहुत डांट लगाई भैया, इनके ऊपर नाराज़ हुए। कहता है यार ये चीज़ तुमने गलत कर दी, तुम देश के खिलाफ जा कैसे सकते हो। वैसे बता दूँ कि पूरा ऑस्ट्रेलिया इसमें BRI में शामिल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये Victoria है, दो साल पुरानी बात है। तो ये जो चीज़ है Victoria ने जाके कर ली, वहाँ के जो प्रीमियर है उन्होंने जाके साइन कर ली थी ये डील को, और बहुत बढ़िया चला, बहुत बढ़िया चल रहा है इनका। इवन इनको कहा गया जब ये जो ऑस्ट्रेलिया ने जब ऑस्ट्रेलिया की जो Victoria है इन्होंने जब हाथ मिला लिया तो ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर है उनको कहा गया कि ये क्या खेल खेल रहे हो भाई। तो वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने ये जवाब दिया कि हमारे पास ऐसा कोई नियम नहीं है जिसके थ्रू हम विक्टो, Victoria जो राज्य है उसको रोक पाए। तो इन्होंने कहा कि आपने एक नियम बना लो। तो 2020 में इन्होंने एक नियम बनाया, Australia's foreign relationship state and territory arrangement bill 2020। ये बिल आया, बिल आते ही इन्होंने क्या किया, हजार जो नियम थे इनको कांटा छाटा, उसमें काट छाट के उन्होंने चार नियम ऐसे निकाले, उनको रद्द कर दिया, रद्द कर दिया। इन चार में से तो दो तो China के साथ है, ये Belt and Road Initiative जो था, इन ये जो थे आप देख सकते हो मेमोरेंडम जो साइन किया था इन्होंने, बाकायदा इन्होंने साइन कर लिया था Victoria, और इन्होंने साइन साइन कर लिया था। अब आज की डेट में भाई साहब वो कैंसिल कर दिया इन्होंने इस नियम के थ्रू। और ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर लिखी हुई हैं, आप पढ़ सकते हो। वैसे मैंने आप, आप लोगों को बता दी जो काम की चीज़ें थी। अब ऑस्ट्रेलिया की जो प्रीमियर है, प्रीमियर जो इन्होंने, अब एक चीज़ बता देता हूँ मैं आप लोगों को कि ऑस्ट्रेलिया ने एक बार ये जो वो कोरोना वायरस फैला था तो ऑस्ट्रेलिया ने कह दिया था कि वुहान वायरस है, वुहान को इसके साथ जिम्मेदार ठहरा दिया था। इतना ये गहरा ऑस्ट्रेलिया के जो कहाँ गया Victoria जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ इतने गहरे संबंध रखता है कि बावजूद ऑस्ट्रेलिया की ये बात बोलने के बावजूद भी इसने अपने संबंध इसके साथ खराब नहीं किए थे, अपना व्यापार इसके साथ चालू रखा था Victoria के साथ। और मैरीटाइम कॉरपोरेशन जो हमारे भारत के साथ हुई थी, ये सब चीज़ें होगी, ये क्वाड हो गया यहाँ पे। अब क्या हुआ, ग्लोबल टाइम जो है ये China का है, क्या China ने कुछ नहीं कहा? China ने कहा, China ने कहा कि भैया ऑस्ट्रेलिया को जो है वो सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज यानी परिणाम भुगतने पड़ेंगे कि जो इन्होंने BRI डील को जो है वो ख़त्म कर दिया है, ये जो बात उन्होंने बोली है। और ये जो धमकी दी है ऑस्ट्रेलिया ने कहा कोई बात नहीं, हम भी देख लेंगे। क्यों देख लेंगे? क्योंकि कहा है कि हमारे साथ कौन है, अब इंडिया है, अब हम क्वाड बन चुके हैं, अब इंडिया है, जापान है, जापान है, यहाँ पर अमेरिका है, तो क्या कोई बात नहीं भैया तुम्हें भी देख लेंगे। अब ये जो है ये हमारे देश के एनडीटीवी पे भी आई हुई है बात, चीज़ें देख लेते हैं कि वोंट बी बुलिड, कि हमें तंग मत करो, हम आसानी से तुम्हें देख लेंगे, कोई टेंशन नहीं है, तुम्हारी हम डील से बाहर निकल रहे हैं। तो ये सब चीज़ हुई। अब इससे क्या होगा? इससे होगा ये कि भी ऑस्ट्रेलिया और China के बीच में ट्रेड वॉर हो सकता है, सैंक्शन लगा सकते हैं, ऑलरेडी सैंक्शन लगा भी चुके हैं वो, लेकिन Victoria के साथ नहीं लगाए थे, लेकिन अब शायद पूरे ही ऑस्ट्रेलिया के साथ वो सैंक्शन लगा दें। और इस चीज़ को इन्होंने द गार्डियन जो एक न्यूज़पेपर है, वर्ल्ड का जो न्यूज़पेपर है ऐसे समझ लो, तो इसने भी ये चीज़ कवर की है। इन्होंने कहा है कि भाई इसके चलते China ने धमकी दी है कि भाई ऑस्ट्रेलिया को जो इन्होंने Belt and Road Initiative जो है वो ख़त्म कर दिया, एग्रीमेंट जो है वो ख़त्म कर दिया। तो आने वाले टाइम में देखते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के क्या इसके ऊपर प्रतिक्रिया रहती है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में।